हरी लौकी का हलवा आप सभी लोगों ने नहीं कभी भी खाया होगा तो आज बनाती हूँ, आप लोगों को बताती हूँ कैसे मैंने आज ये हलवा बनाया है। तो आज नवरात्रि का पहला दिन था तो इस वजह से कि नमक भी नहीं खाया जाता है तो इस वजह से मैंने लौकी का हलवा बनाया है। तो देखते हैं किस तरीके से मैंने हलवा हलवा बनाया है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ़। इससे पहले मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। तो मैं चलती हूँ वीडियो की तरफ़। मैं देखिए बर्फ़ी कितनी स्वादिष्ट, कितनी टेस्टी हलवाई जैसी बना के तैयार करके रखी हुई है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ़। तो मैं सवेरे को तो मैं सबसे पहले ये इसको एक लौकी लेती हूँ और लौकी लेकर उसको मैं अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। तो मैं इसको जमा करके रखी ही थी। तो मैं लौकी को साफ़ करने लगी। तो लौकी साफ़ करके मैं इसको छील भी लेती हूँ और इसको छिक्कल हटा देती हूँ। छिक्कल हटा कर छिक्कल हटा करके इसको मैं इसको कद्दूकस कर लेती हूँ। कद्दूकस करके ये देखिए लौकी, फिर मैं एक कढ़ाई रखती हूँ। कढ़ाई में पैन रखती हूँ और कढ़ाई में लौकी को डाल देती हूँ। लौकी में दूध भी डाल देती हूँ। लौकी आजकल ये हरी लौकी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही सुंदर रहती है। तो इसको मैं नरम नरम इसको छील लेती हूँ, बड़ी लौकी नहीं लेती हूँ। ये पानी की भरी लौकी है, उसको छील कर करके रख दिया है और इसको मैं डाल देती हूँ। इसमें चीनी डाल ऐड कर देती हूँ, दूध ऐड कर देती हूँ, सब एक ही बार में रख के डाल के चलाती रहती हूँ। इसकी चाशनी जब गर्म हो जाती है, चाशनी हो गई है, हो चुकी है, इसको लगातार चलाते रहिएगा ताकि ये कढ़ाई में ही पकड़ ना सके। तो बस तो चलते हैं, इसको चलाते रहते हैं, बराबर से चलाते रहते हैं, चलाते चलाते। और बस इसको जब चीनी चीनी को इसका जब चिपकने लगती है, हाथ से लगा के देखिएगा तो ये चिपकने लगती है, तो जान जान जाइए ये जम जाएगी। तो ये एकदम से जम के पत्थर जैसी हो जाती है। बाद में वो बहुत ही टेस्टी बनती है। और और इसमें मावा भी डाल दिया है थोड़ा सा और इसको चलाते रहिए तो ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो इसको लगातार चलाते रहते हैं और प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। बज गए हैं चार और चार बजे मैं इसको दो बजे मैंने इस बर्फ़ी को बनाया था और बज चुके हैं चार। माता रानी को मीठा ही खाने का भोग, भगवान का भोग भी लगा देते हैं। पहले ही माता रानी के प्रसाद बना दिया था, इसको मैं माता रानी के भोग भी लगाऊंगी। अब मेरे ये नवरात्रि स्पेशल मेरी lauki ki barfi कैसी बनी है आप लोग बताना कि कैसी बनी है। तो ये लौकी फटाफट बन के तैयार हो गई है और तैयार हो गई है। इसको बराबर से चलाते रहते हैं और अच्छे से अच्छे पलटते पलटते जा रहे हैं और चलाते भी जा रहे हैं। अब इसका जमने जैसा लगा है, कढ़ाई में ये लग रहा है कि जम जाएगा। अब मैं इसमें एक थाली में घी लगा लेती हूँ। थाली में घी लगा के रख के तैयार करके रख लेती हूँ, क्योंकि ये थाली में ना चपके। तो इसको मैं गिरा देती हूँ थाली में सारी। वो बन के तैयार हो गई है। अब मैं इसको गैस को ऑफ कर दूँगी। थोड़ी गीली रह गई थी तो मैं इसमें थोड़ी सी चीनी भी डाल और ऐड कर दिया है, क्योंकि ये ज़्यादा पतली पतली हो गई थी। तो इससे चीनी से तो ये जमती है, ज़्यादा चीनी का जलाव बन जाता है तो चीनी से जमती है। जितनी ज़्यादा चीनी रखोगे उतनी जल्दी बन जाएगी। तो अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और लाइक करें। और इसके बाद में अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी कर देना। और अगर ना लगे तो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं है बर्फ़ी की। ऐसी तो बर्फ़ियाँ बहुत ही खाई होंगी, लेकिन आज जो टेस्ट है वैसा कभी किसी में नहीं मिला होगा बर्फ़ी में।
अब मैं इसको तैयार करती रहती हूँ। और फटाफट बढ़िया सी रेसिपी है। आप लोग देखते ही बनाएँगे और बताएँगे कि पहले से क्यों नहीं पता था। और अब देखिए ये बिल्कुल टाइट हो गई है। अब मैं इसको हलवा पलट दूँगी किसी और में। ये देखिए थाली में पलट दूँगी हलवा। इसको चम्मच से खाइए, चाहे बर्फ़ी बना लीजिए, चाहे इसको हलवा खा लीजिए। तो रेडी हो जाओ खाने वाले। और मेरी हलवा बन चुका है और बर्फ़ी भी है, हलवा भी है, कुछ भी कह लो इससे, ये हलवा कह लो या बर्फ़ी कह लो। बर्फ़ी अगर ना जमे तो हलवा हो जाता है, हलवा जम जाए तो बर्फ़ी हो जाता है। तो ये बर्फ़ी भी है, हलवा भी है, जम जाए तो बर्फ़ी, ना जम जाए तो हलवा।